हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। Class twelfth physics NCERT chapter one में विद्युत आवेश तथा क्षेत्र में आज का टॉपिक है विद्युत क्षेत्र रेखा। ठीक है, ये क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है, विद्युत क्षेत्र रेखा किसे कहते हैं, इसके गुण। ठीक है, तो विद्युत क्षेत्र रेखा क्या है, इसके गुण यहाँ पर चर्चा करेंगे पूरा बेसिक के साथ। और हाँ, इसके पहले जो भी वीडियो अपलोड हुए हैं यदि आपने नहीं देखा तो प्लेलिस्ट विजिट कर लेना, प्लेलिस्ट में आपको सभी वीडियो मिल जाएंगे। थोड़ा परिभाषा चर्चा कर लेते हैं, फिर आगे डीपली चर्चा करेंगे प्यारे भाइयों। ठीक है, विद्युत क्षेत्र रेखा क्या है? विद्युत क्षेत्र में एकांक धनावेश जिस पथ पर गमन करता है उसे हम विद्युत क्षेत्र रेखा कहते हैं। कहने का मतलब प्यारे भाइयों, आपके पास कोई आवेश है, कोई आवेश है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, कोई आवेश है, ये मान के चलते हैं प्लस क्यू आवेश है। अब इसके चारों ओर विद्युत क्षेत्र होता है। अच्छा, विद्युत क्षेत्र कहां तक होगा? जहां तक प्यारे भाइयों इसका प्रभाव होगा, मतलब जहां तक इसकी बल रेखाएं होंगी। बल रेखाएं क्या है? एक खींचा गया काल्पनिक वक्र है, एक खींचा गया काल्पनिक वक्र है जिस वक्र में से एकांक धनावेश गमन कर सके। देखो भैया, ये जो वक्र होता है काल्पनिक होता है, लेकिन प्यारे भाइयों जो ये क्षेत्र होता है वो वास्तविक होता है। खींची गई काल्पनिक रेखा भाई काल्पनिक है, मतलब हमने माना है, कल्पना किया है, लेकिन वास्तव में ये जो विद्युत क्षेत्र होता है वो वास्तविक होता है, यानी विद्युत क्षेत्र वहां उत्पन्न कर देता है। इसको हम पता कैसे करते हैं? जब एक अन्य आवेश लाते हैं, एक अन्य आवेश परीक्षण आवेश मान लो हम इस क्षेत्र के किसी बिंदु तक लाते हैं प्यारे भाइयों, जैसे यहाँ पर हम एक अन्य आवेश क्यू नॉट ला रहे हैं, क्यू जीरो ला रहे हैं, तो ये जो है इसके कारण कुछ ना कुछ बल का अनुभव करता है। तो इससे प्रूफ होता है प्यारे भाइयों कि यहाँ तक कुछ ना कुछ इसका प्रभाव है, अर्थात इसके चारों ओर विद्युत क्षेत्र है, और विद्युत क्षेत्र होगा मतलब कुछ ना कुछ आवेश का प्रभाव होगा। तो ये आवेश क्या करेगा? तो ऐसा माना गया, ये काल्पनिक है कि यहाँ पर एक रेखा के रूप में जो आवेश है वो गमन करने की क्षमता रखता है और उसी रेखा के कारण विद्युत क्षेत्र उत्पन्न होता है। मतलब इसको हम काल्पनिक मान लिए, किसी ने देखा तो नहीं लेकिन केवल अनुभव किया कि यहां पर एक काल्पनिक रेखा होगा जहां पर आवेश गमन कर सकता है, जिसे ही मान लिया गया प्यारे भाइयों विद्युत क्षेत्र रेखा। मतलब वह काल्पनिक रेखा यानी विद्युत क्षेत्र में खींचा गया वह काल्पनिक निष्कोण वक्र जिस पर पृथक्कृत स्वतंत्र एकांक धनावेश गमन कर सकता है प्यारे भाइयों, उसे कहते हैं विद्युत क्षेत्र रेखा। आप लोग सिंपल तरीके से कह सकते हैं कि किसी भी विद्युत क्षेत्र में, किसी भी विद्युत क्षेत्र में खींचा गया वह काल्पनिक वक्र, ये क्या है? काल्पनिक वक्र है। किसी भी विद्युत क्षेत्र में खींचा गया वह काल्पनिक वक्र जहां पर एकांक धनावेश गमन कर सकता है उसे कहते हैं प्यारे भाइयों विद्युत क्षेत्र रेखा। आप प्रीवियस समय में कभी-कभी सुने होंगे विद्युत बल रेखा, इसका नाम फैराडे ने पहले विद्युत बल रेखा दिया था, लेकिन प्यारे भाइयों अब इसे विद्युत क्षेत्र रेखा कहते हैं। अब विद्युत बल रेखा इसे नहीं कहा जाता, ठीक है, विद्युत क्षेत्र रेखा कहा जाता है। ओके, तो आपने समझ लिया कि ये क्या है, एक प्रकार से रस्सी के समान है प्यारे भाई, लचकदार डोरी के समान है। ऐसे मान के चलते हैं, ये इस प्रकार से मान ली लचकदार डोरी के समान है। अब देखिए इसके प्रगुण भी है, आगे चलकर सभी प्रगुण को ही तैयार करेंगे, ठीक है। कि प्यारे भाइयों ये जो आपका लचकदार डोरी के समान ये विद्युत क्षेत्र का रेखा है, इसके किसी भी बिंदु पर यदि हम स्पर्श रेखा खींच दें तो इसके परिणामी को प्रदर्शित करता है। मान लो यहाँ पे है तो इसका स्पर्श रेखा ऐसा होगा, मान लो ये इधर तो स्पर्श रेखा ऐसा होगा, तो कहीं पर भी यदि आप स्पर्श रेखा खींच दोगे तो ये परिणामी के रूप में व्यक्त करता है। ये एक निष्कोण वक्र है, बिना कोण बनाते हुए बेहतरीन गमन करता रहता है। लेकिन हाँ प्यारे भाइयों, कभी कभी ये एक रेखा दूसरे रेखा को प्रतिच्छेद नहीं करता, ठीक है ना। जैसे बात करते हैं ये प्लस में, प्लस से केवल हमेशा निकलता है, बाहर की ओर चलता है, ठीक है, प्लस से हमेशा बाहर की ओर चलता है ये विद्युत बल रेखाएं, ठीक है। लेकिन यदि माइनस क्यू आवेश आपके पास रखा हुआ है, कौन सा आवेश प्यारे भाइयों, यदि माइनस क्यू आवेश रखा हुआ है, सॉरी माइनस की बात कर रहे हैं, माइनस क्यू आवेश है, तो फिर इस पर क्या होगा, केवल जो रेखाएं हैं इसके अंदर प्रवेश करेंगी, है ना, अनंत से इसके अंदर तक प्रवेश करेंगी ये बल रेखाएं, ऐसा माना जाता है। कहां से, अनंत से। मतलब यदि प्लस क्यू आवेश हैं तो निकलकर अनंत की ओर चले जाते हैं और जहां तक इसका प्रभाव होगा मतलब वहां तक उसकी क्षेत्र रेखाएं होंगी और विद्युत क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है। कोई भी स्वतंत्र आवेश, इसे हम स्रोत आवेश भी कह सकते हैं, जो कि बिंदु आवेश कहला सकता है, सतत आवेश भी उसे हम कह सकते हैं। यह एक स्रोत आवेश है। स्रोत आवेश मतलब इससे बल रेखाएं निकल रही हैं। बल रेखा क्या है, ये काल्पनिक वक्र है जहां पर आवेश गमन कर सके, काल्पनिक वक्र है जहां पर आवेश गमन कर सके। तो इससे काल्पनिक वक्र निकल रही हैं, रेखाएं निकल रही हैं, जहां पर आवेश गमन कर सकता है उन बल रेखाओं को ही हम कहते हैं क्या प्यारे भाइयों, विद्युत क्षेत्र रेखा। चीजें समझने की यहाँ पर यह जरूरत है प्यारे भाई कि जो प्लस क्यू है वहां से बल रेखा निकलकर अनंत की ओर जाती हैं और जहां तक प्रभाव होता है, नहीं तो फिर लास्ट में समाप्त होता है। किसी भी चीज का प्यारे भाइयों अनंत तक नहीं रहता, कहीं ना कहीं उसका अंत बिंदु हो जाता है। इसी प्रकार यदि माइनस क्यू आवेश है तो इस पर जो बल रेखाएं हैं अनंत से निकल करके या विद्युत क्षेत्र रेखाएं जो अनंत से निकल करके इस पर समाहित हो जाती हैं। तो ये क्षेत्र रेखाएं देखिए भाई, बल रेखा भी कह सकते हैं, कुछ बुक्स में अभी भी बल रेखाएं कहा जाता है और हमने भी पढ़ा है बल रेखा, लेकिन अब इसे विद्युत क्षेत्र रेखा कहते हैं। तो आपको कंफ्यूजन में नहीं रहना है, आपको कंफ्यूज नहीं होना चाहिए, क्योंकि कहीं यदि बल रेखा दिख जाए तो बिल्कुल आप परेशान मत होना, ये विद्युत क्षेत्र रेखा ही है। तो चीजें क्लियर हो गई कि ये खींचा गया काल्पनिक वक्र है, ये खींचा गया काल्पनिक वक्र है जिसमें एकांक धनावेश गमन कर सकता है। विद्युत क्षेत्र रेखा खींचा गया वो काल्पनिक वक्र है जिसमें एकांक धनावेश गमन कर सकता है। चीजें क्लियर।
अब इसके गुण की बात करते हैं। पहला गुण आपको लिखना है। देखिए प्यारे भाइयों, इस डायग्राम में आपने क्या देखा कि एक प्लस क्यू आवेश और एक माइनस क्यू आवेश है, मतलब एक मान के चलते हैं चालक है, तो यहां पर प्लस क्यू आवेश है, यहां पर माइनस क्यू आवेश है। तो पहला गुणधर्म तो यही होता है कि ये प्लस से निकलता है और माइनस पे समाप्त होता है, क्योंकि ये चीज आपको पता है कि प्लस से निकलती हैं अनंत तक जाती हैं और माइनस पे प्रवेश करती हैं। तो यदि माइनस भी क्यू आवेश है, प्लस क्यू आवेश है, तो प्लस से निकलेगी और हमेशा माइनस पे समाप्त होगी। यानी विद्युत क्षेत्र रेखाएं धनावेश से प्रारंभ होती हैं और ऋणावेश पर समाप्त होती हैं। बिल्कुल आपको समझना है, एक बार इस डायग्राम को अपने माइंड में सेट करिए भैया, बिल्कुल आप इससे तो पांच गुण आप आसानी से तैयार कर लेंगे। मैंने क्या कहा, विद्युत क्षेत्र रेखाएं प्लस यानी धनात्मक से निकलती है और ऋणात्मक पर समाप्त होती है। चीजें क्लियर। विद्युत क्षेत्र रेखाएं धनात्मक से प्रारंभ होती हैं और ऋणात्मक पर समाप्त होती हैं। क्लियर हो गया, इतना समझ गए। अब दूसरा आपको तैयार करना है कि ये जो रेखाएं होती हैं, विद्युत क्षेत्र रेखाएं, क्या कहीं पर एक दूसरे को प्रतिच्छेद करते हुए नजर आ रहे हैं? बिल्कुल नहीं। मतलब ये जो क्षेत्र रेखाएं एक दूसरे को कभी नहीं काटती। कारण क्या है प्यारे भाइयों, एक रेखा का परिणामी एक ही हो सकता है, लेकिन थोड़ा सा यहां पर मैं शॉर्टकट आपको समझा दूं कि जैसे मैं मान के चलता हूं एक रेखा ये गया और ऐसा गया है, दूसरा रेखा आया और यहां पे ऐसा काट दिया। अब बताओ एक ही बिंदु पर दो परिणामी बन जाएंगे। यदि इस रेखा का यहां पर प्रतिच्छेद किया तो एक परिणामी इधर हो गया और यहां पर एक परिणामी इधर हो गया। जो इसका बल की दिशा है दो प्रकार से हो गया प्यारे भाइयों, और दो परिणामी यहां पर तीव्रता यहां पर दो प्रकार से लग रहा है एक ही बिंदु पर, जैसा वहां ऐसा कि मतलब ये प्रूफ नहीं कर सकते क्योंकि एक ही बिंदु पर दो परिणामी नहीं हो सकते। दोनों की दिशाएं दो भागों में बंट चुकी है, इस कारण से प्यारे भाइयों हम ऐसा असामान्य मानते हैं। मतलब यदि दो क्षेत्र दो क्षेत्र रेखाएं एक दूसरे को काटती हैं तो प्रतिच्छेदी बिंदु पर दो स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती है, जिसका अर्थ ये होता है प्यारे भाइयों कि प्रतिच्छेदी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की दो दिशाएं होगी, जो कि संभव नहीं होता, उसकी बल की भी दिशा अलग अलग हो जाएगी। तो ये माना गया कि ये जो क्षेत्र रेखाएं हैं एक दूसरे को कभी नहीं काटती। तो दो चीज, पहला धनावेश से प्रारंभ होती है, ऋणावेश पर समाप्त होती है। दूसरा भैया ये दोनों क्षेत्र रेखाएं एक दूसरे को कभी नहीं काटती। क्लियर, समझ गए। अब मैंने एक बताया था कि ये जो विद्युत क्षेत्र रेखाएं एक लचकदार डोरी के समान होती है, बिल्कुल सिंपल सा लचकदार डोरी के समान, इस प्रकार से मैंने आपको डायग्राम बताया था, एकदम लचकदार डोरी के समान होता है। तो एक तो आपको ऐसे ही लिख लेना है कि विद्युत क्षेत्र रेखाएं, विद्युत क्षेत्र रेखाएं बिल्कुल लचकदार डोरी के समान होते हैं। सिंपल चीजें क्लियर। तीन गुण हो गए प्यारे भाइयों। पहला कौन सा, धनावेश से प्रारंभ होती हैं, ऋणावेश पर समाप्त होती हैं। दूसरा, एक दूसरे को कभी प्रतिच्छेद नहीं करती, नहीं काटती। तीसरा क्या प्यारे भाइयों कि एकदम लचकदार डोरी के समान होती हैं।
ठीक, फिर अगला नंबर आपको तैयार करना है कि विद्युत क्षेत्र रेखाएं अभिलंबवत निकलती हैं। अच्छा, अभिलंबवत का मतलब क्या है प्यारे भाइयों? अभिलंबवत का मतलब होता है 90 डिग्री। जब कहीं से दो रेखाएं गुजर रहे हो, एक दूसरे को प्रतिच्छेद कर रहे हो और वहां पर 90 डिग्री का कोण बन रहा हो प्यारे भाई, तो वो अभिलंबवत कहलाता है। जैसे एक आपके पास चालक है, ये आपका चालक है और यहां से जब बल रेखा निकलेगा, यहां से बल रेखा निकलेगा तो हमेशा इसके साथ कितना डिग्री बनाएगा, 90 डिग्री कोण बनाएगा। तो अभिलंबवत निकलती है। अब प्यारे भाइयों अभिलंबवत यदि निकल रही है तो प्रवेश करने वाली भी रेखाएं अभिलंबवत ही होंगी। मतलब विद्युत, जो आपका क्या विद्युत क्षेत्र रेखा 90 डिग्री कोण बनाते हुए निकलते हैं और 90 डिग्री कोण बनाते हुए प्रवेश करते हैं। चीजें क्लियर हो गया प्यारे भाइयों। विद्युत क्षेत्र रेखा 90 डिग्री कोण बनाते हुए अभिलंबवत निकलते भी हैं और लंबवत प्रवेश भी करते हैं। ठीक, इतना क्लियर हो गया। तो कितने आपने तैयार कर लिया? चार तैयार किया। चार कौन कौन से? फटाफट रिवीजन इसलिए करा रहे हैं क्योंकि याद हो जाए आपको, बार बार पढ़ना ना पड़े। धन से निकलती है और ऋण पर समाप्त होती है, ये कभी एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करती, लचकदार डोरी के समान होती हैं। ठीक है, और हमने कहा अभिलंबवत निकलती हैं और प्यारे भाइयों अभिलंबवत प्रवेश करती है। अगला आपको लिखना है कि विद्युत क्षेत्र रेखा के किसी भी बिंदु पर स्पर्श रेखा खींचने से, विद्युत क्षेत्र रेखा के किसी भी बिंदु पर स्पर्श रेखा खींचने से उसके परिणामी को व्यक्त करता है, उसके दिशा को बताता है। ठीक है, क्लियर? मैंने क्या कहा फिर समझने की कोशिश करेंगे। विद्युत क्षेत्र रेखा के किसी भी बिंदु पर खींची गई स्पर्श रेखा उस बिंदु पर, उस बिंदु पर परिणामी विद्युत क्षेत्र की दिशा को प्रदर्शित करता है। विद्युत क्षेत्र के किसी भी बिंदु पर खींची गई स्पर्श रेखा उस बिंदु पर परिणामी विद्युत क्षेत्र की दिशा को प्रदर्शित करता है। अगला आपको लिखना है कि मान लो आपके पास यदि सिंगल आवेश हो, क्या हो? सिंगल आवेश हो, तो सिंगल आवेश में क्या होता है प्यारे भाइयों कि जैसे धन आवेश है, धन आवेश है, चीजें क्लियर करें, धन आवेश है तो धन से निकलकर अनंत में समाप्त होती है, मैंने आपको समझाया। यदि ऋण आवेश है तो अनंत से आकर के ऋणावेश पर समाप्त होती है। ये थोड़ा सा कठिन है, शायद आपको याद ना हो, यदि याद ना हो तो बिल्कुल याद ना करें, आपको पांच प्रगुण याद करना है इसके। अगला आप तैयार करें कि जैसे देखिए यहां पर तीव्रता थोड़ा सा ज्यादा है तो यहां पर बल जो क्षेत्र रेखाएं हैं वो सघन है, और यहां पर तीव्रता थोड़ा सा दूरी के कारण कम है, इस कारण से थोड़ा सा विरल है, और यहां पर सघन है। कहने का मतलब जहां पर विद्युत क्षेत्र, जहां पर विद्युत क्षेत्र प्रबल होता है वहां पर रेखाएं क्या होती हैं, सघन होती हैं। लेकिन जहां पर विद्युत क्षेत्र कम होता है वहां पर रेखाएं विरल होती हैं। यानी प्रबल विद्युत क्षेत्र में विद्युत क्षेत्र रेखाएं एक दूसरे के अत्यंत निकट और सघन होती हैं, और दुर्बल विद्युत क्षेत्र में, दुर्बल विद्युत क्षेत्र से दूर जाएंगे तो दुर्बल विद्युत क्षेत्र बन जाएगा। दुर्बल विद्युत क्षेत्र में प्यारे भाइयों क्या होता है, जो विद्युत क्षेत्र रेखाएं एक दूसरे से दूर हो जाती हैं अर्थात विरल हो जाती हैं। चीजें क्लियर? मतलब सघन जहां पर बल रेखाएं होंगी या विद्युत क्षेत्र रेखाएं होंगी वहां पर हम ये निष्कर्ष निकालेंगे कि वहां पर तीव्रता ज्यादा है, और जहां पर विरल होगा मतलब वहां पर प्यारे भाइयों तीव्रता कम है। अर्थात तो प्रबल विद्युत क्षेत्र में विद्युत क्षेत्र रेखाएं एक दूसरे के निकट होती हैं और दुर्बल विद्युत क्षेत्र में विद्युत क्षेत्र रेखाएं दूर दूर होती हैं, अर्थात दूर मतलब विरल होती हैं। अब अगला आपको यहां पर थोड़ा समझना है कि यदि दो धनावेश आपके पास आ गए, यदि दो आपके पास धनावेश आ गए, कैसे धनावेश? यहां पे एक धनावेश है प्लस क्यू और एक यहां पे धनावेश है, तो बताओ भैया क्या धन से निकलकर धन पे समाप्त होगा? ऐसा नहीं होगा, एक दूसरे को प्रतिकर्षित करेंगे। ये उदासीन बिंदु है, सेंटर पॉइंट है उदासीन बिंदु। तो इसकी बल रेखाएं क्या करेंगे भैया? इसकी बल रेखाएं भैया एक दूसरे को प्रतिकर्षित करेंगी, मतलब यहां से निकलेंगी ऐसे, ठीक है, यहां इधर तो जाएंगे लेकिन ऐसे मुड़ जाएंगे प्रतिकर्षण के कारण, ऐसा। यहां से भी निकलेगा तो ऐसा चला जाएगा, समझ रहे हैं, ऐसा, ठीक है, यहां से निकलेंगे लेकिन ऐसा चला जाएगा, ऐसा चला जाएगा। तो प्रतिकर्षण के कारण, किसके कारण प्यारे भाइयों? प्रतिकर्षण के कारण। यानी सजातीय जब आवेश हैं तो उनसे निकलने वाली बल रेखाएं प्यारे भाइयों दूर हटने का प्रयास करेगा, एक दूसरे के पास नहीं आएगा, समझ रहे हैं ना। और यदि विजातीय आवेश होता, विजातीय आवेश होता तो आकर्षण होता, ठीक है, क्लियर हो गया कि सजातीय आवेशों में प्रतिकर्षण होता है। यदि विद्युत क्षेत्र रेखाएं लंबाई की लंबवत दिशा में एक दूसरे से दूर हटने का प्रयास करेंगी, क्योंकि यदि सजातीय आवेश हैं तो। तो इतना क्लियर हो गया, लगभग लगभग आपसे पांच छह बनना चाहिए प्यारे भाइयों, ठीक है। इसको एक चीज और यहां पर आप कह सकते हैं कि यदि समान आवेश के दो, मान लीजिए समान आवेश है, दो बिंदु आवेश है, समान परिणाम, समान परिमाण के दो धनावेश हैं, तो इनमें जो विद्युत क्षेत्र रेखाएं खींचेंगे तो इनके मध्य एक उदासीन बिंदु होगा, एक उदासीन बिंदु, ये उदासीन बिंदु, उदासीन मतलब क्या होता है प्यारे भाइयों, यहां पर कोई क्षेत्र रेखा नहीं है, उदासीन है, इसका इसका समान दूरी है और दूसरे एक दूसरे क्या कर रहे हैं, प्रतिकर्षण कर रहे हैं, और समान आवेश है इसलिए समान प्रतिकर्षण करेंगे। तो एक बार फिर से चर्चा कर लेते हैं पांच छह किनको किनको तैयार करना प्यारे भाइयों। तो पहला तो धन आवेश से निकलते ऋण पर समाप्त होती है, दूसरा एक दूसरे को कभी प्रतिच्छेद नहीं करती, तीसरा लचकदार डोरी के समान होती है, चौथा लंबवत निकलते हैं, लंबवत प्रवेश करती हैं, ठीक है। यदि इसके किसी भी बिंदु पर स्पर्श रेखा खींच दे तो उसे परिणामी को व्यक्त करता है, पांच हो गए, ठीक है। फिर आपको बताना भैया अभिलंबवत निकलती हैं और नब्बे डिग्री पर प्रवेश करती हैं, और आपको बताना है जहां पर जो आपका विद्युत क्षेत्र प्रबल होगा वहां पर सघन होती हैं, और जहां पर विद्युत क्षेत्र दुर्बल होगा वहां पर विरल होती हैं। ये क्लियर हो गया। यदि समान आवेश के दो धनावेश रख दिए जाएं तो उनसे जो बल रेखाएं हैं एक दूसरे को प्रतिकर्षित करती हैं। यदि असमान आवेश प्लस और माइनस हैं तो विद्युत क्षेत्र रेखाएं प्लस निकलकर माइनस पर समाप्त होती हैं।
ठीक है, क्लियर हो गया। यदि एकल आवेश है, धनात्मक है, तो धन से निकलकर अनंत की ओर, मतलब अनंत पर समाप्त होती है। लेकिन प्यारे भाइयों, लेकिन यदि आपका ऋणात्मक है तो फिर अनंत से निकल करके ऋणात्मक पर समाप्त होती है। ये चीजें क्लियर हो गया। अभी ये केवल आपने गुण पढ़ा, केवल आपने क्या पढ़ा, गुण पढ़ा। अब मैं यदि आपसे कहता हूं समान विद्युत क्षेत्र और असमान विद्युत क्षेत्र कैसे उत्पन्न होता है प्यारे भाइयों, तो थोड़ा समझने की कोशिश करें कि यदि बल रेखाएं, यदि यहां पर ये बल रेखाएं हैं यानी विद्युत क्षेत्र रेखाएं हैं, यदि समान डिस्टेंस पर हैं तो सभी का मान समान होगा, तो ये एक समान विद्युत क्षेत्र रेखा बनेगा। लेकिन प्यारे भाइयों, एक बल रेखा इधर जा रहा है, एक बल रेखा ऐसे, एक बल रेखा ऐसे, एक बल रेखा ऐसे, एक बल रेखा ऐसे, ये गति कर रहे हैं, तो क्या समान दूरी पर स्थित हैं, तो ये असमान विद्युत क्षेत्र कहलाता है। मतलब एक समान विद्युत क्षेत्र में खींची गई स्पर्श रेखाएं परस्पर समांतर होती हैं। ये जो एक समान विद्युत क्षेत्र रेखा है तो इस पर जो खींची गई रेखाएं एक दूसरे के समांतर होती है प्यारे भाइयों। लेकिन असमान यदि विद्युत क्षेत्र होता, असमान विद्युत क्षेत्र होता तो प्यारे भाइयों उसमें खींची गई रेखाएं क्या होती है, समांतर नहीं होती हैं। अब मैं यदि आपसे कह दूं कि इसका परिमाण नियत है क्या, जी हाँ, परिमाण और दिशा भी नियत है यानी बराबर है। इसका क्या परिमाण बराबर है, इनका सभी का नहीं होगा क्योंकि अलग अलग दिशा पे कहीं भी जा रहे हैं। तो प्यारे भाइयों इसमें परिमाण दिशा नियत नहीं है। दिशा तो मान लीजिए सबका एक ही डायरेक्शन पे नहीं जा रहे हैं इसलिए नियत है, सबका यदि एक ही डायरेक्शन पर होता तब वो नियत कहलाता। चीजें क्लियर? तो ये चीज भी आपको जानना जरूरी है और लगभग लगभग जो भी स्टूडेंट इससे समझना चाहिए वो मैंने समझा दिया। ठीक है, तो आशा और उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मैंने इस पे लिखाया नहीं है क्योंकि आप लोग लिख सकते हैं इतना डीपली, यदि मैंने कोशिश किया कि आप लोग समझे तो आप लोग डीपली है ना इसे लिख लें। जो जो मैंने बोला प्लीज आप लिखते चलें, नोट्स बनाते चलें। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।